अगर आप मसाले वाली सब्जियाँ खा खा कर बोर हो गए हैं तो इस तरह से बनाइए आलू, भटे और tamater ki sabji. बहुत ही सिंपल तरीके से बनाई हुई है, बहुत ही कम मसाले में और कम तेल में। तो इस तरह से बनाइए, आप लंच में बनाइए, डिनर में बनाइए, कभी भी बनाकर खा सकते हैं। नमस्कार, me and my kitchen by nandini में आप सभी लोगों का स्वागत है। तो baingan ki sabji बनाने के लिए baingan को हमने छोटे टुकड़ों में काट लिया है। जैसे हमने baingan काटा है वैसे आलू को भी काट लेंगे। प्याज, हरी मिर्च और लहसुन को बारीक काट लिया है। और अब हम एक कढ़ाई में तेल लेते हैं, इसमें हम डाल देंगे जीरा और इसके हम बाद हम डालेंगे इसमें आठ से दस मेथी के दाने। इससे baingan में जो किसी किसी को एलर्जी होती है, गैस बनती है, खुजली होने लगती है, तो वो नहीं बनती है। और साथ में अब हम इसमें डालेंगे हींग। मेथी और हींग बहुत ही ज़रूरी रहती है baingan में, इससे जो एलर्जी होने वाली रहती है वो नहीं होती, गैस नहीं बनती। तो अब हम इसमें डाल देते हैं प्याज बारीक कटी हुई, हरी मिर्च बारीक कटी हुई और ये लहसुन बारीक कटे हुए। तीनों को अच्छी तरह से भून लेंगे। इसका हमें कलर चेंज नहीं करना है अभी। लहसुन, प्याज और हरी मिर्च एक मिनट तक भूनने के बाद इसमें हम डाल देंगे आलू। आलू, लहसुन, प्याज सभी को एक साथ ही भूनेंगे। इससे सब्जी जब हम तलते हैं तो प्याज जलती नहीं है, आलू के साथ साथ प्याज भी भुन जाती है। और दो से तीन मिनट तक आलू को भूनेंगे। इसके ट्रांसपेरेंट हो जाए इसका कलर तब तक हम भूनेंगे। फ्लेम को हम लो टू मीडियम रखेंगे, हाई नहीं रखेंगे, नहीं तो आलू का कलर चेंज हो जाएगा और अंदर तक पकेगा नहीं, वो अच्छे से फ्राई नहीं हो पाएगा। तो आप देख सकते हैं आलू का कलर ट्रांसपेरेंट हो चुका है। अब हम इसमें डाल देते हैं भटे। भटे हम आलू जब आधे पक जाते हैं तब डालते हैं। इससे भटे जो इसमें पीस दिखते हैं पीस ही रहते हैं, नहीं तो वो जब आलू और भटे एक साथ डालते हैं तो भटे मैश होने लगते हैं, इसलिए भटे हम बाद में डालते हैं। तो भटों का भी कलर यहाँ चेंज हो चुका है, मतलब फ्राई हो चुके हैं भटे। अब हम इसमें डाल देंगे कुछ मसाले। तो मैं यहाँ हल्दी डाल रही हूँ आधी छोटी चम्मच, लाल मिर्च पाउडर, कलर वाली लाल मिर्च पाउडर थी, अब हम डालेंगे इसमें तीखी वाली लाल मिर्च पाउडर। तो आप जितना तीखा खाना चाहते हैं अपने हिसाब से डाल सकते हैं। मसालों को भटों के साथ में भून लेंगे। इसके बाद इसमें हम डालेंगे tamater बारीक कटे हुए और tamater डालने के बाद इसमें हम डाल देते हैं नमक। अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही नमक डालें। तो मुझे यहाँ थोड़ा सा तेल कम लग रहा है, आप पहले ही तेल को थोड़ा सा ज़्यादा रखें क्योंकि भटे में थोड़ा तेल ज़्यादा लगता है। कम तेल का ज़रूर बना रहे हैं, लेकिन जब तक तेल नहीं रहेगा तब तक सब्जी में टेस्ट नहीं आएगा क्योंकि सब्जी हमारी तल नहीं पाएगी। तो मैं यहाँ थोड़ा सा तेल और डाल दे रही हूँ, बाद में भी आप डाल सकते हैं, पहले डाल दें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो इस तरह से तेल डालकर सब्जी को चला लेंगे। टमाटर के मैश होने तक थोड़ा देर ढककर पकाएंगे ताकि टमाटर अच्छी तरह से पक जाएं। आप चाहें तो सब्जी को ऐसे ही रख सकते हैं। मैं यहाँ पानी डाल रही हूँ, रसे वाली बना रही हूँ। आप चाहें तो इसे पराठे या पूरी के साथ खाने के लिए बिना पानी के भी बना सकते हैं, ये बहुत ही टेस्टी रहती है। पानी डालने के बाद हम इसे ढककर दो से तीन मिनट तक मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे। तो आप देख सकते हैं सब्जी में बहुत अच्छी तरह से उबाल आ चुका है और तीन मिनट हो चुका है। तो यहाँ हमारे आलू वगैरह भी पक चुके हैं। और अब हम इसमें डाल देंगे चाट मसाला और साथ ही में इसमें हम डाल देंगे सब्जी मसाला। आप किसी भी कंपनी का सब्जी मसाला ले सकते हैं। तो दो चम्मच मैं यहाँ सब्जी मसाला डालूंगी। सब्जी मसाले से ही सब्जी में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है और ये कम मसाले में बन जाती है।
हम थोड़ा देर ढक देंगे मसाला डालने के बाद, इससे जो सब्जी है मसाले को अच्छी तरह से अब्जॉर्ब कर लेगी।
अब इसे हम धनिया डालकर, फ्रेश धनिया डालकर रेसिपी को फिनिश करेंगे। अच्छी तरह से मिक्स करके ढक देंगे। सब्जी हमारी तैयार हो चुकी है। आप इसे खाइए रोटी के साथ डिनर में, बहुत ही टेस्टी रहती है ये। और मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर करिए। Thanks for watching.